जैनब, चलो, अंदर चलो लेकिन अबबा मैं अभी सारा के साथ खेल रही हूँ जैनब, मैंने कहना अंदर चलो, बहस ना करो जैनब, तुमने आइंदर सारा के साथ नहीं खेलना हाँ, जी, लेकिन क्यों? क्योंकि वो हमसे अलग है, इसलिए अलग? मगर कैसे? जैनब, मैं कह रहा हूँ न, वो हमसे अलग है बहस मत करो, और अपने कमरे में जाओ, जाओ सारा मुझसे अलग है? फुमी, सबसे अच्छी दोस्त है काइद आजम क्या कहते? जैनब, काइद आजम, ये हम का हैं? ये तुम्हारा खुआब है, और मैं तुम्हारे खुआब का हिस्सा हूँ आओ, मैं तुम्हे कुछ दिखाना चाहता सारा, ये तनी उदास क्यों है? सोचो, अगर लोग तुम्हे अलग कहने लगें, तो तुम्हें कैसा लगेगा? नहीं! और अगर इसी तरह सब अलग होते रहें, तो पाकिस्तान का क्या हो? नहीं! जैनब, मेरा अरादा पाकिस्तान के लिए ये था, कि ये एक ऐसा मुल्क हो, जहां सब बराबर शेहरी हो, जो एक मुझस जिन्दगी गुजार सके. इसका कुई हल नहीं है? तुम इस नफरत के सिल्सले को खत्म कर सकती हो, जैनब, तुम्हें खुद अपने मुल्क में इनसाफ और इनसानी बराबरी की हिफाज़त करनी होगी, और अगर मजबूत इमान, तन्जीम और अकिदा हो, तो सब कुछ मुम्किन है. मगर कैसे? पहला कदम उठाकर, ये फैसला तुम्हें खुद करना होगा, जैनब. जैनब बेटा, बेटा मैं जो कल तुम्हारे साथ उस्सा हो गया था, वो हमसे अलग है? अबबा, वो हमाई तरह एक पाकिस्तानी है और उसने कुछ कलत ने किया. काइद ने का, हम सब चाहे कुई भी रंग, नसल या फिलके के हो, सब एक मुल्ट के शहरी है. हम सब के लिए बराबर हकूँ, सहूलते वाज़े में दारिया है. अगर एक दूसरे के साब बिलावज़े की दूरिया रखेंगे, तो एक मुत्ताहित पाकिस्तान कैसे बनाएंगे? तो फिर हम सब फिखटे खेले? चलो, फिर चलो हो खेले. झालो हो खेले.